स्वागत है आपका Aaj Ki Chaye पे। Sahiba के व्लॉग्स देखे और समझ में आ गया कि वो अलग होते थे व्लॉगर्स जो हर किसी की wedding को कंटेंट बनाते थे। Sahiba और Zahid तो कई कदम आगे जा चुके हैं, क्योंकि हाँ उन्होंने अपनी Cousin ki wedding को स्पेसिफिकली Sahiba की तो थी भी नहीं वो Cousin, बट Sahiba ने इस तरीके से वो wedding दिखाई है कि जैसे बिल्कुल डिट्टो भाभी की तरह वो सारे फंक्शंस कर रही हो, जैसे कि, अ, वो जो Cousin है वो Sahiba है और Sahiba है वो अपनी भाभी की जगह, अ, वही सब कुछ कर रही है, उसी तरीके से कर रही है। इनफैक्ट जिस तरीके से भाभी टिश्यू लेके खड़ी हुई थी Sahiba के, अ, मेहंदी के दौरान, उस तरीके का ही कुछ Sahiba ने भी करा। But the worst part is कि देखिए मौदाहा गई थी ना भाभी, तो वहाँ पे भाभी और भैया ने मीटअप नहीं रखा था। They were limited to the wedding. Wedding होने के बाद फटाफट से वहाँ से चले भी गए। चलो मैं मानती हूँ जी Sahiba का केस अलग है, Sahiba से ज़्यादा लोग रिलेट करते हैं because वो ज़्यादा प्रिटेंशियस नहीं एक्ट करती, वो ज़्यादा ओवर the top act नहीं करती भाभी भैया की तरह, तो लोग जुड़ पाते हैं, ठीक है। बट my point is, किसी के घर में पहली बात तो भीड़ भड़क्का नहीं बुलाना चाहिए। आप ये सब कुछ कर रहे हो, ठीक है, अब लोग आ रहे हैं, रोका नहीं जा सकता, मैं मान सकती हूँ, पर वहाँ पे कैसे मान जाऊँ जहाँ पे आप बीच wedding फंक्शन के, I guess मेहंदी का ही फंक्शन था, उसके बीच में आप जा रहे हो किसी के और के घर पे मीटअप करने के लिए, अ, meet & greet करने के लिए, उन्होंने आपको बुलाया है, वो ठीक है। एक तो हर जगह जाने का एक वक्त होता है, रात को कहीं नहीं जाया जाता, रात हो या शाम हो, जो भी है, किसी के wedding फंक्शन को पहले आप अटेंड कर लो and then keep your commitments afterwards. मुझे तो ऐसा लग रहा था कि Sahiba का शायद मन नहीं था। कारण मैं बताती हूँ आपको, Sahiba की वो बात याद होगी कि Zahid की वजह से मैं अब पूरी दुनिया देख रही हूँ फ्रेंड्स। तो ये जो Zahid है ना, ये पैसे कमाने की, फेम नेम कमाने की कोई अपॉर्चुनिटी नहीं छोड़ता। इसको किसी ने बोला होगा कि वहाँ पे आना है, अभी आ जाते हैं, उसमें क्या है। और यही बात जो है वो मुझे समझ नहीं आती कि उसको ये क्यों नहीं देखता कि पूरे टाइम तो वो कंटेंट क्रिएशन मुदाहा में भी करती, मुंबई में भी, और ये सब कुछ हो सकता था एक बार वो सारी सेरेमनीज और सारे कुछ एंजॉय कर लेती, शादी के सारे फंक्शंस ढंग से हो जाते, बिना केओस मचाए कि हमें इधर जाना है, हमें उधर जाना है, हमें उधर बुलाया, इसके घर में बुलाया। तो बाद में तो वो जगह गायब तो होने नहीं वाली थी जहाँ पे जाके इसको लोगों ने लिटरली मतलब इस तरीके से घेरा है कि जैसे ऐसी नायाब चीज़ देखी ही ना हो। नहीं, नायाब तो ये हर तरीके से है, इसकी घबराहट भी नायाब है फ्रेंड्स, और कंटेंट भी नायाब है, एफर्ट भी कंटेंट में भी नायाब है फ्रेंड्स, और दुनिया में घूमते रहना ही तो मेरा मकसद है। मैं ट्रैवलर नहीं हूँ फ्रेंड्स, मैं तो वहीं जाती हूँ जहाँ मेरा Zahid मुझे लेके जाता है, क्योंकि वो ना लोगों से पैसे ले लेता है, फिर मुझे वहाँ पे ले जाके बोलता है अरे बीबी मिल लो, कोई बात नहीं, अच्छे लोग हैं। तो ये बात ना फ्रेंड्स, मैं क्या करूँ आप बताओ, मैं मना तो नहीं कर सकती, उसने रिचार्ज भी तो कराया था ना फ्रेंड्स, मैं वो एहसान ज़िंदगी भर चुकाती ही रहूँगी क्या? हाँ शायद ऐसा ही लग रहा है, because जितनी तो वो अपने दोस्तों की परवाह करता है, अगर उसकी एक परसेंट भी अपनी बीवी की कभी कर लेगा तो शायद बीवी की हेल्थ भी अच्छी हो जाएगी और उसकी लाइफ भी बहुत ईजी हो जाएगी। अभी ऐसा लगता है कि लाइफ में सिर्फ हबड़ दबड़ है, लोगों से मिलना है, लगातार मीटअप करने हैं, क्योंकि भैया चारों तरफ से पति देव को पैसे चाहिए और एक और बड़ी बात है जो कि मैं हाईलाइट करना चाहती थी, ये किस हद का खर्चा करते हैं। नॉर्मल कोई भी इंसान हो, छोड़िए नॉर्मल, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, मैं शाहरुख खान की बात करती हूँ, अगर वो भी कहीं जाते हैं कार उनके लिए भी आ जाती है, मतलब वो थोड़ी ना मुंबई से दिल्ली तक अपनी कार बुलवाते हैं। And similarly Maudaha to Jamshedpur car आई है क्योंकि मैडम को अपनी कार चाहिए थी। मुझे ऐसा लगता है यहाँ पे भी Zahid ने खेल खेला जो कि जम्मू के टाइम पे खेला था, अपने दोस्तों की पॉकेट भरने के लिए he is doing everything possible. Mumbai के बिजनेस से वो जो लड़का था फरहान करके, राइमिंग नेम था, अब आप समझ जाइए, वो लड़के का पूरा इसने फ्यूचर सेट कर दिया। अब जो दूसरा लड़का है जो अक्सर गाड़ी में आपको दिखता है, उसको ये जम्मू ले गए थे, है ना, हनीमून था वैसे, बट चलो जी कोई बात नहीं, उस बेचारे को ड्राइवर बना रखा है। बट बेचारा बोलने से पहले मैं इतना हाईलाइट करना चाहूँगी, उस लड़के की एग्जिस्टेंस हर जगह होती है और अब जमशेदपुर में भी है। उससे पता लगता है कि बहुत पक्का दोस्त है Zahid का, और Zahid मियाँ सब कुछ कर रहे हैं सो that वो अपने दोस्तों की इनकम सेट कर सके, फिर चाहे वो एक और बिजनेस क्यों ना हो जो मौदाहा में खोला गया है बहुत सारे पार्टनर्स के साथ, क्योंकि Sahiba का पैसा जितनी तेज़ी से आया था उतनी हज़ार गुना तेज़ी से बह रहा है। और अभी Sahiba को समझ नहीं आएगा फ्रेंड्स, क्योंकि अभी तो आ रहा है ना, बट एक इंसान इतना ग्रीडी हो जाए कि उसको हर किसी की पड़ी है, उसको दोस्तों की पड़ी है, उसको अपनी बीवी को हर मीटअप पे ले जाना चाहिए, कितनी भी देर हो गई है दिन में, वो ले गया एक बिल्डिंग के अंदर, उसको ले गया हाथ पकड़ के विदाउट थिंकिंग कि what if भीड़ ओवर पावर हो जाए। चलिए जी कोई बात नहीं, सब अपने ही थे, है ना, अपने ही तो है फ्रेंड्स, कोई बात नहीं। पहले भी तो ये ले गया था Hyderabad, वहाँ पे भी आ, मुझे घबराहट हो गई थी, इतनी भीड़ थी, बट सब अपने ही है फ्रेंड्स। और अफसोस ये होता है कि वो लड़की जो चारों तरफ पैसे लगा रही है, कभी इसकी शॉप के लिए, कभी मुंबई के लिए, कभी ये मौदाहा वाले काम के लिए, कभी इसके दोस्तों के एक्स्ट्रा ट्रैवल खर्चे के लिए, जो कि ऑफ कोर्स हुआ होगा, 900 किलोमीटर से आना जाना हुआ है मौदाहा टू जमशेदपुर, इतना खर्चने के बाद भी मुझे वो कदर नहीं दिखती, ना इस लड़की के लिए ना उसकी फैमिली के लिए। कमिंग टू the point, जहाँ ये साले साहब का मजाक बना रहा था और ये खुद भी कोशिश कर रही थी, देखो Sahiba आज आप अपनी फैमिली का मजाक बनवाते हो उसके सामने, है ना, देखो हम तो रिएक्शन वाले हैं, हम तो थर्ड पार्टी हैं, पर आप अपने भाई का, जो कि देखा जाए तो भाई और भाभी की वजह से आज यहाँ पे ये है, राइट, जो भी कुछ हुआ, बहुत कुछ हुआ ना, बहुत कोल्ड वॉर चली, बट इस तरीके से उनको लगातार शेड करते रहना, एक दिन तो अभी ये लग रहा है ना कि हाँ हाँ Sahiba शेड कर रही है, ओ हो हो, how cool it is for Sahiba and Zahid, but यही Zahid एक टाइम पे Sahiba के पीछे से भी तो बोलेगा, एंड बोलता ही होगा, बाहर बात करता ही होगा, तभी तो आज उसकी बातें कितनी सामने आती हैं। तो अगर Sahiba को लगता है ना कि उसके सामने भाई भाभी के मजाक बनाता है या उनके पीछे से कुछ बोलता है, तो ये उसकी गलतफहमी है कि उसके पीछे से उसके लिए बातें नहीं बनाता होगा या फिर उसका मजाक नहीं बनाता होगा। So it is important for her to understand कि ये जो Zahid है ये सिर्फ एक चीज़ का सगा है, एटीएम करो और उसके लिए लगातार मीटअप करो, कहीं भी जाओ, किसी की भी शादी को कंटेंट में कन्वर्ट कर दो, चाहे वो लोग कंफर्टेबल हैं या नहीं, लगातार उनके मुंह पे कैमरे रखो। इवन उन्होंने बोल भी दिया, साफ दिख रहा था स्टार्टिंग में दुल्हन को नहीं दिखा रही थी Sahiba, फिर भी इसको क्यों कैमरा ऑन रखना है जब वो लोग बोल रहे हैं नहीं करो नहीं करो। अगर आपका मकसद ही है ना कहीं जाके content banana and you are not there to help, तो मत जाओ। कम से कम वहाँ पे कोई तो हाथ बटाओ, हाथ में टिश्यू लेके खड़े होना या ब्राइड के पीछे खड़े हो जाना, फ्रेम में आते रहना, that's not the only thing that you are supposed to do. और भी तो काम होते हैं शादी वाले घर में। एंड मुझे मुस्लिम wedding के बारे में ज़्यादा नहीं पता, पर एक बात जाननी थी कि जो बड़े होते हैं घर के, क्या उनका कोई रोल नहीं होता? Because यही बात मैंने मैडम और जनाब के टाइम पे देखी थी कि भाभी जा रही हैं, भैया जा रहे हैं, वही हल्दी कर रहे हैं, सब कुछ वही करते हैं। अगेन सॉरी, मेहंदी भी करी, हल्दी भी करी, सब कुछ। बड़े जो हैं घर के, उनका ज़्यादा रोल नहीं था। यहाँ पे Zahid के माँ बाप या लड़की के माँ बाप मुझे कोई भी नहीं दिख रहे हैं। It's weird because जहाँ तक मुझे पता है वो लोग तो आए थे, पर अब क्यों नहीं दिख रहे हैं या उनको फ्रेम में नहीं लिया जा रहा है, ये मुझे समझ नहीं आ रहा है। और ये जो इतनी सारी थाली भर के Sahiba ले गई थी लड़के वालों की तरफ, तो ये भी मुझे प्लीज़ बताइएगा कि क्या बड़े लेके जाते हैं या फिर इस घर में Sahiba ही सबकी बड़ी है कि हर चीज़ वो कर रही है एज if वो उसकी कोई सगी बहन है या फिर सगी भाभी है या फिर माँ की जगह है। क्योंकि इतनी ही क्लोज थी Sahiba जो लड़की है जिसकी शादी हो रही है उसके, तो ये क्लोजनेस पिछले एक साल में दिखी नहीं। सो प्लीज़ मुझे बताइएगा कि क्या चक्कर है। ये सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी Sahiba ने बिल्कुल भाभी की तरह अपने ऊपर ऐसे ले ली है कि जैसे भाभी ने करा कुछ नहीं था पर सब कुछ दिखाया बहुत था। अगर पैकिंग भी हो रही है तो उसमें भी ज़्यादा कुछ हेल्प नहीं है। हाँ हम्म, हाँ ये हम लाए हैं, बस सीधा थाली उठाओ और खड़े हो जाओ। बड़े बुजुर्गों की क्या इंपॉर्टेंस Sahiba और Zahid के सामने, जो कि डिट्टो भाई भाभी की तरह बहुत ही कहते हैं ना बड़े बने हुए हैं। पर एक बात कहूँगी, कम से कम जनाब की तरफ से, जनाब के अकाउंट से कुछ तो लगा था। Zahid purely सब कुछ जितना भी उसने गिफ्ट करा होगा 101% ये Sahiba के ही अकाउंट से आया होगा। बस ज़िंदगी में सुकून की कमी दिख रही है because रुकते हैं लोग, थमते हैं, कुछ एंजॉय करते हैं। कोई फंक्शन होता है घर का, इंसान कितना एंजॉय करता है। उस लड़की को तो भगाना ही बंद नहीं करता है, इधर जाना है, वो करना है, उधर जाना है, मीटअप करने हैं, लगातार उसको बिजी कर रखा है। ये कैसी लाइफ है? ये पैसे वाली लाइफ है, पर ये कैसी लाइफ है? ये ऐशो आराम वाली लाइफ है, ये किया गाड़ी वाली लाइफ है, पर ये कैसी लाइफ है? इससे अच्छे तो वो लोग हैं जिन पे कम है, पर जितना है उसमें वो एटलीस्ट वो फंक्शन अटेंड तो कर सकते हैं, एंजॉय तो कर सकते हैं, पूरी तरीके से हाथ पे मेहंदी तो लगवा सकती हैं वो लड़कियां जो शायद व्लॉगर नहीं हैं, पर एक नॉर्मल इंसान की लाइफ लीड करते हुए अपनी लाइफ को उन्होंने भागम भाग में नहीं लगाया हुआ। कितनी सारी औरतें कल स्वागत कर रही थी Sahiba का, ये सारी होम मोस्टली होम मेकर्स होंगी या फिर इन्होंने घर से बाहर जाके काम करा होगा अपने घर को एक फाइनेंशियल स्टेबिलिटी देने के लिए। दोनों ही तरीके से देखा जाए तो हाँ ये हो सकती है कि Sahiba की फ़ैन हो but ultimately they are doing much more in life than Sahiba ever did in her life. ये बस किस्मत की बात है कि वो उस तरफ है और ये इस तरफ है। बट येट अगेन सुकून इन्हीं की लाइफ में ज़्यादा होगा जो अपना घर बना के बिना एहसान जता के लाइफ में कितना कुछ कर गई होंगी हमारे घर की माएँ या फिर बहनें या फिर जो भी लड़कियां हैं जो घर संभाले बैठी हैं। भाई बिना आपने कभी एहसान जताए इतना कुछ करा, इतने सेक्रीफाइस करे, बट कहते हैं ना कि पता नहीं लगने दिया, क्योंकि व्लॉगर नहीं हो ना भैया, दिखा दिखा के कंटेंट पोस्ट करके मिल्क नहीं कर सकते अपने स्ट्रगल को। बट रिमेंबर, अगर व्यूअर्स नहीं है आपके स्ट्रगल को देखने के लिए तो ऊपर वाला तो है, एक दिन अच्छा फल तो मिलना ही है। और बाकी Sahiba के ज़रूर पिछले जन्म के कोई कर्म रहे होंगे कि उसे पब्लिक का इतना प्यार मिल रहा था, सिर्फ मॉल में जाके शॉपिंग करके घर आके हॉल दिखा के फ्रेंड्स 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 करके ओवर ईटिंग करके और एक्सेसिव कंज्यूमरिज्म प्रमोट करके ज़िंदगी जीने के लिए। पर खैर याद रखिएगा कि इंसान तभी तक बड़ा है जब तक उसके अच्छे कर्मों का घड़ा है। अच्छे कर्म खत्म हुए तो घड़ा फूट जाता है और फिर किस्मत में Zahid जैसा पति आता है। बट किसी को मायूस होने की ज़रूरत नहीं है जो कि डिग्रीज हासिल करके उसके बाद जॉब पे जाते हैं। Have patience and trust God because one day you will surely get the fruit of your labor, hard work and perseverance. That'll be all. Do like, share and subscribe to Aaj Ki Chaye. फरी बच्चों को खाना खिलाते रहिए। आज के लिए इतना ही। जय श्री राम, राधे राधे, हरे कृष्णा।